नमस्कार दोस्तों, PRITI GUPTA KITCHEN में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम परवल की ऐसी सब्ज़ी बनाएंगे जिसमें बहुत कम मसाले का यूज़ करेंगे, लेकिन एकदम मसालेदार सब्ज़ी हम बनाकर तैयार कर लेंगे। इसके लिए मैंने कुछ परवल लिए हैं, तो चलिए देख लेते हैं इसको कैसे बनाते हैं। से एक किलो परवल लिए हैं, इनको हम छील लेंगे। अगर आपका छिलका नरम है तो आप थोड़े थोड़े छिलका छोड़ भी सकते हैं। मैंने इस तरह लेकिन पूरा छिलका इसको छील लिया है छीलने की सहायता से। देखिए इस तरह से हम पूरा परवल छील लेते हैं और उसके आगे पीछे के साइड हम निकाल देंगे। तो ये सारे परवल मैंने छील लिए हैं। अब हम कुछ परवल को किस लेंगे। तो किसने के लिए हम साइड साइड से इसको इस तरह किसनी से किसते जाएंगे ताकि इसके ये बीजे हैं ना, ये उसमें ना आए। तो इस तरह से हम घुमा घुमा कर सारे, कुछ परवल को हम किस लेते हैं और जो बीच का भाग रह जाएगा वो हम अलग कर देंगे, क्योंकि इसमें गुठलियाँ भी रहती हैं, बीज रहते वो कड़क रहते हैं। तो ये देखिए मैंने दो तीन परवल किस लिए हैं, तो ये एक बाउल हो गए हैं। और कुछ परवल को हम काट लेते हैं। अगर परवल नरम है तो आप इस तरह पूरे काट सकते हैं, और अगर कड़क है तो या बीच में कुछ भाग बीजे कड़क रहते हैं तो देखिए हमको इस तरह से अंगूठे की सहायता से उसको निकाल लेंगे, इनको अलग कर देंगे और परवल को हम काट लेते हैं। सारे परवल को मैंने छोटे-छोटे पीसेस में काटा है। और ये लिया है मैंने एक मीडियम साइज़ का आलू, उसको छील के इस तरह से कट कर लिया है। अब हम लेंगे एक प्याज। आप प्याज की मात्रा ज़्यादा या कम भी कर सकते हैं। तो प्याज काटने के लिए हम एक फॉक को उसमें इस तरह से लगा लेंगे ताकि हमें, हमारे नाखून में भी ना कटे और हमें लगे भी ना। तो इस तरह से ये बहुत अच्छा ट्रिक है। इस तरह से आप प्याज को बहुत अच्छी तरह से बहुत आसानी से काट सकते हैं। तो मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज काट ली है। अब हम लेंगे थोड़ा तेल। आप चाहे तो यहाँ सरसों का तेल या आपको जो तेल लेना हो वो ले सकते हैं। आधा चम्मच हम डालेंगे इसमें राई और थोड़े से डाल दी है मैंने इसमें जीरे। अब इसमें हम डाल देंगे प्याज और प्याज को थोड़ा सा भून लेंगे। जब प्याज हमारी हल्की बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो जाएगी, हमें ज़्यादा उसको डार्क नहीं करना है, तो हमने जो परवल किसे थे उसको डाल देंगे और एक बार प्याज में अच्छी तरह से चला लेंगे। इसके साथ ही इसमें मैंने डाल दिया है नमक, आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच डाल देंगे हल्दी पाउडर, आधा चम्मच डाल दिया है कश्मीरी लाल मिर्च। आप कश्मीरी मिर्च ज़्यादा या कम भी ले सकते हैं। एक तिहाई भाग डाल दिया है हींग, थोड़ी सी डाल देंगे हम कस्तूरी मेथी और इन सबको अच्छी तरह से चला लेंगे। हमें इसे ज़्यादा देर नहीं पकाना है क्योंकि इसमें पानी रिलीफ हो जाएगा। इसी के साथ हमने मसालों में थोड़ा पानी डाल दिया है ताकि हमारे मसाले अच्छी तरह से सिक जाएं। और इसको थोड़ी देर के लिए, एक दो मिनट के लिए हम अच्छी तरह से चला लेते हैं ताकि ये देखिए पानी भी ऑब्जर्व हो गया है और सारे मसालों ने तेल छोड़ दिया है। अब इसमें हम डाल देंगे आलू। तो आलू का पानी मैंने निकाल दिया है और सिर्फ आलू इसमें डाल देंगे हम। अगर आप आलू नहीं पसंद करते या नहीं डालना चाहते तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। इसके साथ ही मैंने परवल को धो लिया है और इसको हम इसमें डाल देते हैं।
अच्छी तरह से हम इसको मिला लेंगे। इस तरह से जब हमने जो परवल किसे थे, इससे क्या होगा कि मसालों की मात्रा हमें थोड़ी मतलब मसालेदार लगेगी। तो इस तरह से सब्ज़ी बनाई है। दो तीन मिनट के लिए मैंने इसको ढककर पका लिया है। इसको हम बीच बीच में चलाते रहेंगे और इसको फिर से हम दो तीन मिनट के लिए ढककर फिर रख देते हैं। दो तीन मिनट बाद हम इसको फिर से चेक कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें प्याज लहसुन के साथ लहसुन भी डाल सकते हैं और इसमें अदरक का पेस्ट वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं। हमारी सब्ज़ी बनकर रेडी है। हमने इसको इसमें डाल दिया है एक चम्मच अमचूर पाउडर, आधा चम्मच हम इसमें डाल देंगे गरम मसाला। तो आपने इस तरह कभी सब्ज़ी बनाई है या नहीं मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए, क्योंकि जो हमने परवल किसके डाले थे इससे क्या होगा कि हमारी सब्ज़ी एकदम मसालेदार और चटाकेदार लगेगी। आप अमचूर की जगह नींबू का रस भी यूज़ कर सकते हैं। और इसको हम इसमें हम डाल देते हैं धनिया पत्ती और इसको हम सर्व कर लेते हैं। तो देखिए कितनी फटाफट से हमारी कितनी मसालेदार सब्ज़ी बनकर तैयार है। आपको अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।